अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी खैरियत से हूँ। आज की रेसिपी है कोफ्ते करी। कोफ्ते बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 350 ग्राम कीमा लिया है। ये बिना चिकनाई वाला कीमा है, इसमें फ़ैट की क्वांटिटी बिल्कुल भी नहीं है। इसको मिक्सर के जार में पीस लेना है। मैंने यहाँ पर चार प्याज लिए हैं, दो प्याज़ों को चॉप करना है, दो प्याज़ों का पेस्ट बनाना है। तो ये जो प्याज मैं आपको दिखा रही हूँ, मैं इसका पेस्ट बनाऊँगा और ये जो प्याज है, हरी मिर्च और हरी धनिया, इसको चॉप कर लेना है बारीक बारीक। एक चॉपर की मदद से भी आप चॉप कर सकते हैं और आप चाहें तो नाइफ़ की मदद से भी चॉप कर सकते हैं। इन दोनों प्याज़ों का यूज़ अलग अलग मैं आपको आगे बताऊँगी। इस तरीके से चॉप करना है। इसके बाद हमें 20 से 25 काजू चाहिए। इसका एक पाउडर बना लेना है और उसके बाद बेसन को भी धीमी आंच पर हल्का हल्का सा भून लेना है। मैंने यहाँ पर फोर टीस्पून बेसन लिया है। कीमे की क्वांटिटी के हिसाब से बेसन लिया जाता है तो मैं, मैंने यहाँ पर 350 ग्राम कीमा लिया था तो उसमें मैंने फोर टीस्पून बेसन डाला और यहाँ पर डेढ़ चम्मच में यहाँ पर काजू का पाउडर डाल दूँगी। इससे कोफ्तों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है और सॉफ्ट बनते हैं। और जो इसमें मैंने दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है, फोर टीस्पून बेसन डाला है रोस्ट किया हुआ, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर गरम मसाला डाला, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर कुटा लाल मिर्च डाला है और वन टू फोर टीस्पून मैंने यहाँ पर हल्दी डाली। हल्दी बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और सॉल्ट अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर वन टीस्पून सॉल्ट ऐड किया था। और जितना भी मैंने यहाँ पर प्याज, हरा धनिया, हरा मिर्चा चॉप करके रखा तो उसको इसमें मिक्स कर देना है। अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। खूब अच्छी तरीके से मिक्स करिए ताकि सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। कोफ्ते भी दो तीन तरीके से बनते हैं। ये मैंने सबसे आसान ट्रिक आपको बताई है कोफ्ते बनाने की। ये भी बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी बनते हैं कोफ्ते। हाथ की मदद से इसको मिक्स करिएगा तो अच्छे से होंगे। अब इसके बाद ग्रेवी बनाने के लिए मसाले की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ़ जावित्री का फूल लिया है, बिल्कुल छोटा सा पीस एक जायफल का लिए, एक बड़ी इलायची ली है, चार छोटी इलायची ली है, पाँच से छः मैंने लौंग लिए, दो टीस्पून मैंने यहाँ पर धनिया लिया है, वन टीस्पून मैंने लाल मिर्च लिया है, लाल मिर्च पाउडर लिया है और हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर हल्दी पाउडर लिया और वन एंड हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर काजू का पाउडर लिया है। और जो प्याज मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी, ये वो प्याज है, दो प्याज़ों को अदरक लहसुन इसमें मैंने दो टीस्पून डाला है।
एक चम्मच अदरक था और एक चम्मच लहसुन था। और इन सारी चीज़ों का एक अच्छा सा फाइन पेस्ट बना लेना है। ये इस तरीके से इसका एक पेस्ट बन के तैयार हो गया। अब इसमें हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर दिया है। अब इसके बाद कोफ्ते बनाने की तैयारी कर लेते हैं। छोटे छोटे पोर्शन लेकर आप अपने हिसाब से कोफ्ते बनाएं, आपके घर में जैसे पसंद किए। कुछ लोग बहुत बड़े साइज़ में बनाते हैं, मैं यहाँ पर मीडियम साइज़ के बनाऊँगी। इस तरीके से फिर से मैं अभी आपको एक और बनाना बताऊँगी। खूब दबा दबा कर बनाइएगा ताकि हमारे कोफ्ते बिल्कुल भी ना टूटे। कुछ लोग पानी लगा कर बनाते, कुछ लोग तेल लगा कर बनाते, बट मैं ऐसे ही बनाती हूँ। ये हमारे सारे कोफ्ते बनकर तैयार होगा। अब इसको शैलो फ्राई कर लेंगे, बहुत हल्का हल्का सा फ्राई करेंगे। लाइट गोल्डन कलर का जब ये हमारा, हमारे कोफ्ते फ्राई हो जाएंगे तो इसको मैं निकाल लूँगी बाहर। आधे यहाँ पर पक जाएंगे और आधे ग्रेवी के साथ पक जाएंगे। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, आप भी इस तरीके से बनाइएगा। ये बिल्कुल सिंपल और इजी method है कोफ्ते बनाने का। अब कोफ्ते बघारने की तैयारी कर लेते हैं। कोफ्ते की ग्रेवी बघारने की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर वन फोर टीस्पून सिया ज़ीरा लिए, दो तेज़पत्ते लिए, दो सिनेमन स्टिक ली, एक इलायची ली और एक लौंग लिया है। और यहाँ पर मैंने फोर लेडल मस्टर्ड ऑयल लिया था। उसी कढ़ाई में मैंने मसाले को भी ट्रांसफ़र कर दिया है। इस मसाले को धीमी धीमी आंच पे खूब अच्छी तरीके से भूनना है। कम से कम इस मसाले को आपको आधा घंटा तो भूनना ही है। पानी खुश्क हो जाए फिर से इसमें ऐड कर दीजिएगा। अब इसको भूनते जाना है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने यहाँ पर वन टीस्पून नमक डाला था। आप चाहें तो घी में भी बना सकते हैं। रिफाइंड ऑयल में इसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आता। आप चाहें तो मस्टर्ड ऑयल और घी दोनों चीज़ें मिलाकर भी बना सकते हैं। अब मसाला हमारा अच्छी तरीके से भून चुका है। अब कोफ्तों को भी एक दो मिनट हल्के हल्के हाथों से इसमें भून लेंगे मसाले में। जब हमारे कोफ्ते अच्छी तरीके से भुन जाएंगे तो इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। आपको जैसी ग्रेवी रखनी हो, आपके घर में जैसी ग्रेवी पसंद की जाती हो। मैं बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करूँगी।
आप देख रहे हैं ना हमारे कोफ्ते कितने अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप पानी ऐड किया था। डेढ़ कप पानी डालने पर इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही अच्छी थी। आपके घर में जैसा पसंद किया जाता हो आप वैसा शोरबा रखिएगा इसका। और कोशिश कीजिएगा कि ये इस तरीके की सारी रेसिपीज़ थोड़ी सी धीमी आंच में बने। तेज़ आंच में जल्दबाजी में रेसिपीज़ बहुत अच्छी नहीं बनती हैं तो इसलिए धीमी धीमी आंच में इसका मसाला भूनिएगा। उसके बाद पंद्रह मिनट का इसको दम दीजिएगा ताकि सारी चीज़ें आपस में मिल जाएं। अब इसको सर्व कर लेते हैं और ऊपर से हरी धनिया और हरी मिर्ची के साथ इसको गार्निश करते हैं। मज़ेदार से हमारे कोफ्ते एकदम तैयार हैं। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनती है। इंशाल्लाह मैं कोफ्ते की और भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। इंशाल्लाह फिर मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।